हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम लोग क्लास ट्वेल्थ का एक सीरीज़ स्टार्ट किया था। देखिए, क्लास ट्वेल्थ का हम लोगों ने एक सीरीज़ स्टार्ट किया था और इसमें हम लोग क्लास ट्वेल्थ के हर एक सब्जेक्ट, चाहे वो ऑब्जेक्टिव का हो या सब्जेक्टिव का हो, उन सभी की तैयारी हमारे इस चैनल पे, यानी एक ही चैनल पे आप लोग के क्लास ट्वेल्थ की ए टू जेड की तैयारी कराई जा रही थी। और अगर आप लोग कंटिन्यू हमारे चैनल पर बने होंगे तो आप लोग को मालूम होगा, हम लोग इससे पहले में पॉलिटिकल साइंस का ये टोटल कंप्लीट कर लिए थे और हम लोग जो पढ़ रहे थे ये आपका हिस्ट्री का पढ़ रहे थे और हिस्ट्री का आज जो है वो आठवां सेट पढ़ने वाले हैं, ये पार्ट एट है। इससे पहले पार्ट सेवन तक आप लोगों को कंप्लीट कराया जा चुका है। अगर आप लोग हमारे चैनल पर कंटिन्यू या लगातार तौर पर बने होंगे तो आप लोग ये अच्छे से जानते हैं कि पॉलिटिकल साइंस का तैयारी हम लोगों ने ऑब्जेक्टिव वाला ख़त्म कर लिया था और पॉलिटिकल का सब्जेक्टिव जो है वो मॉर्निंग टाइम पे आप लोग को अपलोड हो रहा है हमारे चैनल पर। और उसके बाद हम लोगों ने हिस्ट्री स्टार्ट किया था और हिस्ट्री का आज आठवां सेशन हम लोग देखने वाले हैं। आप लोग में से जो भी बच्चे नए हैं उन लोगों से ये कहना चाहेंगे कि आप लोग हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम आपके क्लास ट्वेल्थ के ए टू जेड की तैयारी जब कराएं तो आप लोगों तक यह वीडियो सबसे पहले चला जाए। आप लोग वीडियो देखिए, अगर वीडियो में आपको हेल्पफुल लगता है तो आप अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। वापस से रिपीट करते हैं, पॉलिटिकल साइंस का जो हम लोग ऑब्जेक्टिव सीरीज स्टार्ट किए थे उसका प्लेलिस्ट बना हुआ है, जो बच्चे नहीं देखे हैं वहां जाकर देख लीजिए। और जो बच्चे आगे पढ़ रहे हैं वो लोग नोट कॉपी करते चल रहे होंगे, जैसा आप लोग को पहले भी बताए थे। जो भी चीज़ें बताया जाता है उसे नोट कॉपी में लिखते हुए चलिएगा ताकि आप लोग का पूरी तरह से तैयारी हो सके। अभी हम लोग जो डिस्कस करेंगे वो पार्ट एट है, कल नाइन होगा, उसके बाद टेंथ होगा। दस सीरीज खत्म होने के बाद हिस्ट्री के बाद दूसरा सब्जेक्ट की तैयारी करवाया जाएगा। आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि सर हिस्ट्री के बाद कौन सा सब्जेक्ट की तैयारी करवाएं। <clears throat> चलिए देखते हैं। इसमें जितना भी सवाल आप लोगों को करा रहे हैं ये आपके बोर्ड एग्जाम के लिए सीधा सटीक पूछा जाएगा, आप कंफर्म रखिए। आप लोग के एग्जाम में सब्जेक्टिव प्लस ऑब्जेक्टिव दोनों ही है। नया पैटर्न के अकॉर्डिंग अगर आप लोग जानते हैं तो बीस नंबर जो है ऑब्जेक्टिव आएगा, बाकी जो है वो सब्जेक्टिव पूछा जाएगा। तो हम लोग बीस नंबर का तैयारी कर रहे हैं। तो चलिए इसके पहले सवाल पे आते हैं। पहला सवाल क्या है, द ग्रेट रिवॉल्ट नामक पुस्तक किसने लिखा था? तो इसका आंसर होगा आपका option number B, Ashok Mehta. ठीक है, कभी कभी ये पूछता है कब लिखा गया था, तो ये लिखा गया था 1857 पे, यानी कि अठारह सौ में, ठीक है ना। आप लोग लिख लीजिएगा ये पुस्तक कब लिखी गई थी। ये जो आप लोग का पुस्तक है, ये जो द ग्रेट रिवॉल्ट है, द ग्रेट रिवॉल्ट, ये पुस्तक अठारह सौ सत्तावन में लिखा गया था। और किसने लिखा था? अस-, अघोष, सॉरी, अशोक मेहता, ठीक है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टू पर आते हैं, सात द्वीपों का नगर किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर ए, मुंबई, ठीक है। गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? तो इसका भी आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मुंबई। क्लियर है, आशा करते हैं समझ में आ रहा होगा। आगे क्वेश्चन है, काला कानून किसे कहा जाता है? तो आपको बता देना चाहते हैं ये जो रॉलेट एक्ट है इसे काला कानून के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं फाइव में। चलिए फाइव पढ़ने से पहले आपको एक और चीज़ बताएंगे। आप लोग में जो जो कंटिन्यू अगर बने होंगे आप लोग को मालूम होगा, हर एक सेट में हम एक सवाल को होमवर्क छोड़ते हैं जिसे आप लोग को कमेंट करना होता है। तो इस वाला सेट में हम ये वाला सवाल जो है कमेंट के लिए छोड़ रहे हैं, आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन पढ़ देते हैं, स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? याद रखिएगा स्वतंत्र होना चाहिए। स्वतंत्र भारत जब उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आज़ाद हो गया था उस समय भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, ठीक है। तो ऑप्शन दिया हुआ है, आप इसमें से कोई आंसर जो भी आपको लगता है जो इसका आंसर होगा उसे आप कमेंट में कीजिएगा। क्वेश्चन आते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर चौदह में है, चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास होगा, ये एक और नाइन आ गया है, इसे हटा दीजिएगा, है ना, उन्नीस सौ बजाय टाइपिंग मिस्टेक है। चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को जो संविधान सभा हुआ था उसमें कितने सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किया था? तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा आपका टू एटी फोर, दो सौ चौरासी लोगों ने इसमें हस्ताक्षर किया था। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आते हैं, किस अभिलेख से अशोक द्वारा कलिंग विजय का पट्टा चलता है? तो यहाँ पे पट्टा नहीं, पता चलता है, है ना, आप इसको ठीक कर लीजिएगा, ये क्या होगा, पता चलता है। यानी कि किस अभिलेख में, यानी कौन सा जो अभिलेख था उसमें पता चलता है कि अशोक में जो कलिंग विजय हुआ था उसके बारे में। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, तेरवा, तेरवा शिलालेख है, ठीक है, या आप तेरवा अभिलेख भी कह सकते हो। तो तेरवा जो अभिलेख है ऑप्शन नंबर डी, उसमें पता चलता है कलिंग युद्ध के बारे में। आगे आते हैं, क्वेश्चन नंबर आते हैं एट पे। एट में लिखा है इंडिया गेट का निर्माण कब हुआ था, यानी कि इंडिया गेट जो है वो कब बनकर तैयार हुआ था। तो इसका जो आंसर है होगा नाइनटीन थर्टी वन, ठीक है, आंसर है क्या है नाइनटीन थर्टी वन। कभी कभी इसका पूरा डेट पूछता है तो इसका पूरा डेट लिखिएगा बारह फरवरी, है ना, बारह फरवरी उन्नीस सौ इकतीस, option number B. Question number आते हैं नौ पे, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब वापस आए थे? तो इसका आंसर है 1915 यानी कि 1915 में। कभी कभी पूरा डेट पूछता है तो आप लोग डेट लिख लीजिएगा, 9 जनवरी को वापस आए थे। आगे बढ़ें, क्वेश्चन नंबर 10 पर आते हैं। चौरी चौरा हत्याकांड कब हुआ था? तो इसका जो आंसर है 1922 होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन दिया नहीं है पूरा, 4 तारीख था, 4 फरवरी 1922। इसको ठीक कर लीजिएगा, ठीक है। आशा करते हैं कि आप लोगों को हमारा यह प्रयास अच्छा लग रहा है। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही साथ लाइक भी कीजिएगा। कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कि वीडियो कैसी लग रही है। क्वेश्चन नंबर आते हैं 11 में। क्वेश्चन नंबर 11 में क्या बोला गया है कि पूना पैक्ट समझौता कब हुआ था? तो ये पूना पैक्ट जो 1932 में हुआ था। पूरा डेट अगर पूछेगा तो लिख लीजिएगा 24 सितंबर को, ठीक है। कब हुआ था? 24 सितंबर 1932। क्वेश्चन नंबर आते हैं 12 में। 12 में क्या है कि डाकयार्ड जिसे यानी कि गोदीवाड़ा कहा जाता है, तो गोदीवाड़ा का अवशेष कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो ये लोथल से हुआ है, ऑप्शन नंबर डी। याद रखिएगा, इसमें जितना भी सवाल आप लोग को करवा रहे हैं ये बोर्ड एग्जाम के लिए सीधा पूछा जाएगा, यहाँ से बाहर कुछ भी, जैसे कि हम पहले ही बता चुके हैं। यहाँ पे जितना भी सवाल आप लोग को करवा रहे हैं आपके फाइनल एग्जाम में, जो 2025 में आप लोग का एग्जाम होने वाला है, इससे बाहर कुछ भी नहीं पूछेगा, भरोसा रखिएगा। सब्जेक्टिव हो या ऑब्जेक्टिव हो, ऑल टोटल की तैयारी आपको हमारे इस चैनल यानी एक ही चैनल पर करवाई जाएगी। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन है 13 यानी कि मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? बृहदत्त। कभी कभी पूछता है मौर्य वंश के प्रथम शासक कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य, अंतिम शासक बृहदत्त। क्वेश्चन आते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर 14 में आते हैं। 14 में क्या है, प्रथम पानीपत का युद्ध कब से कब माने कब लड़ा गया था? इसका आंसर होगा 1526 में। पहला विश्व युद्ध हुआ था इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच। किसके बीच में? लिख लीजिएगा, इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में हुआ था 1526 में। क्वेश्चन आते हैं 15 में। <clears throat> 15 में पूछा गया है कि मुगल काल में साम्राज्य की आय का सर्वाधिक महत्वपूर्ण साधन क्या था? तो भू स्वराज, है ना, जिसे क्या बोला जाता है? खिराज। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, खिराज यानी भू स्वराज। क्वेश्चन नंबर 16 पर आते हैं। 16 में क्या बोला है, सिंधु सभ्यता के लोगों का दर्पण किससे बना होता था? तो इसका आंसर हो जाएगा तांबा। ये पिछले साल मॉडल पेपर में दिया था सवाल। यही सवाल जो है आपको मॉडल पेपर में भी मिल जाएगा। जितना भी इसमें आपको सवाल हम करवा रहे हैं, एक सेट में 20 क्वेश्चन यानी 5 सेट में 200 क्वेश्चन जो करवा रहे हैं, ये आपका सीधा एग्जाम में पूछा जाएगा। और पूछा गया सवाल भी आप चाहे तो मिला लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 17 में आते हैं, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के बीच की दूरी कितना है? 483 किलोमीटर, 483 किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर आते हैं 18 में। 18 में क्या पूछा गया है, मेघदूतम के लेखक कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा Kalidas, option number B. Question आते हैं 19 नंबर में, बादशाहनामा के रचयिता कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, Abdul Hamid Lohari, है ना, लाहौरी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 पर आते हैं। 20 में क्या पूछा गया है, यूनेस्को ने हम्पी को विश्व स्थल कब घोषित किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा 1986, 1986, यानी ऑप्शन नंबर 1। तो हम लोगों ने आज कुल मिलाकर जो है वो 20 क्वेश्चन का डिस्कशन किए हैं। आशा करते हैं कि आपको यह वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो आप कमेंट करके हमें बताइएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा जो इस बार 2025 में एग्जाम देने वाले हैं। फिर से कहना चाहेंगे, साइंस हो, कॉमर्स हो या आर्ट्स हो, तीनों की तैयारी हमारे इस चैनल पर कराई जाएगी, तो चैनल के साथ ज़रूर बने रहिएगा। फिर मिलते हैं इसके अगले पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद।